ये बड़े शर्म की बात है कि इस देश में रहने वाले ही कुछ लोग सनातन धर्म का मजाक बनाते हैं, खुद को इंटेलेक्चुअल कहने वाले सनातन धर्म को बेइज्जत करते हैं, जबकि पूरे विश्व में बड़े-बड़े लोग इस धर्म की पवित्रता को समझते हैं, इससे प्रभावित होते हैं। देश दुनिया में अक्सर धर्मों को लेकर विवाद होती हैं, चर्चाएं होती हैं, लेकिन विश्व भर ने यह भी माना है कि सनातन धर्म में कुछ ऐसी बातें हैं जो ये अपनी तरफ आकर्षित करती है। देश ही नहीं, दुनिया भर के गणमान्य लोगों ने भी इसके आकर्षण को महसूस किया है और इसमें अपनी श्रद्धा दिखाई है। जब कभी बाहर के देश के लोग हमारी इस पवित्र धरती पर कदम रखते हैं तो कहीं ना कहीं हमारी संस्कृति, हमारी सभ्यता से वो प्रभावित हो ही जाते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसे चर्चित लोगों के बारे में बताएंगे जो भारत देश के ना होने के बाद भी सनातन धर्म के प्रति उनकी निष्ठा और झुकाव इस धर्म की महानता को दर्शाती है। इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे फेसबुक के ऑनर MArk Zukerberg की। आज फेसबुक एक ऐसा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहां से बहुत से लोग अपनी बात रखते हैं और पॉलिटिक्स से लेकर बिजनेस तक हर मुद्दों पर यह एक अहम भूमिका निभाता है। फेसबुक के ओनर MArk Zukerberg ने इस बात को माना है कि जब वो अपने जीवन में पूरी तरह से फ्रस्ट्रेट हो गए थे तब वो एक निजी तौर पर भारत के उत्तराखंड गए, जहां उन्हें करोली बाबा मिले, जिन्हें हनुमान जी का अवतार भी कहा जाता है। जब MArk Zukerberg उनके संपर्क में आए तो उनसे उन्हें बहुत कुछ सीखने को मिला, सनातन धर्म के बारे में जानने को मिला। उनके साथ रहकर उन्होंने मन की शक्ति को जाना, लक्ष्य को प्राप्त करने का तरीका सीखा और अंततः जब वो वहां से वापस आए तो उन्होंने फेसबुक शुरू किया। इसके आगे तो सब जानते हैं कि किस प्रकार से उन्होंने इतिहास रच दिया। इस बात को MArk Zukerberg कई जगह बता भी चुके हैं। इसके बाद बात करेंगे एप्पल कंपनी के ओनर Steve Jobs की। शायद ही कोई ऐसा होगा जो उन्हें ना जानता हो। 2011 में उनकी मृत्यु हो गई थी, लेकिन शायद आप ना जानते हो कि वो भी Hindutva से काफी प्रभावित थे। वो स्टीव ही थे जिन्होंने MArk Zukerberg को करोली बाबा से मिलने के लिए प्रेरित किया था। जॉब्स खुद करोली बाबा के शिष्य थे, अनुयायी थे और वो भी प्राचीन भारतीय अनुष्ठानों का अभ्यास करते थे। फेमस हॉलीवुड actress Julia Roberts का भी हिंदुस्तान के प्रति झुकाव नया नहीं है। जब वो अपनी फिल्म ईट प्रे लव की शूटिंग के लिए भारत आई थी तब उनका झुकाव इस धर्म की ओर बढ़ने लगा था। कैथोलिक परिवार में जन्मी जूलिया रॉबर्ट ने जब हनुमान जी की एक फोटो देखी तो उनके अंदर इस धर्म को जानने की उत्सुकता जागी। वो भी करोली बाबा की अनुयायी बनी और उन्होंने हिंदू धर्म अपना लिया था। सितंबर 2009 में पटौदी के स्वामी धर्मदेव आश्रम हरि मंदिर में उन्होंने अपने बच्चों को नया हिंदू नाम दिया। अपनी बेटी हेजल का नाम उन्होंने लक्ष्मी रखा, बेटे फियानिस का नाम गणेश रखा और दूसरे बेटे हेनरी के नाम को बदलकर कृष्ण बलराम रख दिया था। आज भी जूलिया रॉबर्ट हिंदू धर्म को फॉलो करती है।
दिवाली को लेकर उनका कहना है कि इस त्यौहार को पूरी दुनिया में मनाया जाना चाहिए, क्योंकि ये बुराई पर अच्छाई की जीत को दर्शाता है। जूलिया रॉबर्ट्स योग जानती हैं, शाकाहारी हैं, उन्हें भारतीय वेशभूषा पहनना पसंद है और रिटायरमेंट के बाद वो भारत आकर संन्यासी बनना चाहती हैं। हॉलीवुड फिल्मों के मशहूर अभिनेता Sylvester stallaon, जो रॉकी जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म का हिस्सा रह चुके हैं, उनका भी हिंदुइज्म की तरफ उस वक्त झुकाव देखने को मिला जब उन्हें अपने मरे हुए बेटे का आभास होने लगा था। उनका कहना था कि वो मुझे दिखाई देता है, जिससे मुझे कई बार बहुत दुख होता है। 2012 में ड्रग ओवरडोज की वजह से उनके बेटे की मृत्यु हो गई थी। जब उन्हें बेटे के होने का एहसास होने लगा तो वो बहुत व्याकुल रहने लगे, जिसके बाद उन्होंने भारत देश के एक एस्ट्रोलॉजर को संपर्क किया जिनका नाम था प्रतीक मिश्रापुरी। उन्हीं से स्टैलन को श्राद्ध के बारे में पता चला और सिल्वेस्टर ने अपने बेटे का श्राद्ध कराने का फैसला ले लिया। टाइम्स ऑफ इंडिया को दिए इंटरव्यू में मिश्रापुरी ने बताया था कि स्टैलन जानना चाहते थे कि क्या वो अपने मरे हुए बेटे से बात कर सकते हैं, जिस पर मिश्रापुरी ने कहा कि कर सकते हैं, लेकिन ये बहुत दुखदाई प्रोसीजर है, इससे आप डिस्टर्ब हो सकते हैं। हरिद्वार में उन्होंने अपने बेटे का श्राद्ध कराया, जिसे बहुत प्राइवेट रखा गया था। गुपचुप तरीके से बिना मीडिया लाइमलाइट के इस प्रक्रिया को किया गया। इसके बाद उनके भाई माइकल, उनकी पत्नी और दो व्यक्ति हरिद्वार के कंकल पहुंचे, जहां उन्होंने अपनी मरी हुई बहन टोनी एन के लिए श्राद्ध कराया। टोनी एन की मृत्यु भी 2012 में 48 वर्ष की आयु में हुई थी। रसल ब्रांड अमेरिका के famous comedian, radio host, writer और एक्टर हैं, जो लगातार से हिंदुइज्म को फॉलो करते आए हैं। वो हिंदुइज्म से इतने प्रभावित थे कि उन्होंने कैटी पेरी से भारत में राजस्थान के रणथंभौर टाइगर सेंचुरी में शादी की, वो भी हिंदू रीति रिवाज से। उनकी शादी एक पंडित ने करवाई थी। रसल ब्रांड हरे रामा हरे कृष्णा मूवमेंट में भी काफी सक्रिय रहते हैं। उनका कहना है वो इसका उच्चारण अक्सर करते रहते हैं, तब भी जब उन पर कैमरा नहीं होता। एक समय में जब रसल ड्रग्स आदि का सेवन करते थे तो इससे बाहर निकलने में योग और मेडिटेशन ने ही उनकी सहायता की थी। Hugh jackman अगेन एक ऐसा नाम जिससे कोई अनजान नहीं है। हॉलीवुड का ये इतना बड़ा एक्टर भी हिंदुइज्म के रंग में रंगा हुआ है। जैकमैन हिंदुइज्म को न केवल फॉलो करते हैं बल्कि वो उपनिषदों और भगवत गीता, जो हिंदू धर्म में विशेष स्थान रखते हैं, उन्हें भी करीब से जानने के इच्छुक रहे हैं। उनका कहना है कि वो वैदिक शास्त्रों से काफी प्रभावित है।
2014 के एक इंटरव्यू में जब उनसे पूछा गया कि वो हिंदुइज्म को लेकर क्या सोचते हैं, तो उन्होंने कहा कि हम जो ग्रंथ का अनुसरण करते हैं वो पश्चिमी और पूर्व के बीच का मिश्रण है। सुकरात से लेकर उपनिषदों तक, भगवत गीता से लेकर विभिन्न ग्रंथों तक मुझे शंकराचार्य और महर्षि महेश योगी की जीवनियों ने प्रभावित किया है। इसके बाद बात करेंगे हॉलीवुड की फेमस एक्ट्रेस Angelina Jolie के बारे में। उनका भी हिंदू धर्म के प्रति काफी झुकाव देखने को मिला है। थाईलैंड के एक मंदिर में वो पूजा करती दिखी थी। उन्होंने एक बुद्धिस्ट बच्चे को अडॉप्ट किया था जिसका नाम मैडॉक्स था। इसके आगे हम हॉलीवुड के ही एक और बड़े एक्टर Robert downey Jr के बारे में बात करेंगे, जो किसी पहचान के मोहताज नहीं है। हॉलीवुड का एक ऐसा बड़ा नाम जिसने बौद्ध धर्म अपनाया और पूरे मन से इंटरनेशनल सोसाइटी ऑफ कृष्णा यानी इस्कॉन मूवमेंट में भागीदार रहते हैं। इसी तरह से बहुत से ऐसे सेलिब्रिटीज हैं जिन्होंने Hindutva को समझने के लिए, उसे जानने के लिए आगे आए और न केवल उन्होंने इसका गहराई से अध्ययन किया बल्कि इससे प्रभावित भी हुए। इनके अलावा रिचर्ड गेयर, मैडोना जैसे हजारों सेलिब्रिटीज हैं जो हिंदू धर्म से प्रभावित हैं और कहीं ना कहीं इस धर्म से जुड़े दिखाई पड़ते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।